कि वह बताने चाहँ है कि एक्जाम की दोप्रोशिस है वो तीन या त्यार श्टेप की प्रोशेस है अब इसमें में प्रीमेंस इंट्र्यू के टाइप में बात नहीं कर रहा है इसमें बता रहा हूँ कि सबसे पहले हम किसी भी content को पढ़ते हैं तो हमारे पास एक बहुत सारा data आजाता है फिर हम उस data को simplify करते हैं फिर हम उसको दिमाग के अंदर retain करते हैं और उस return करने के बाद दब exam आता है तो हम उसको दिमाग से निकालते हैं तो यह एक four stage process होती है तो मैंने जिते भी candidates को दे data कैसे निकाला जाए और फिर उस useful data को में दिमाग के अंदर retain कैसे किया जाए और फिर दिमाग के अंदर है तो उसको exam के अंदर लिखा कैसे जाए तो हम जन्दली यह ज्यादा तर सुनते हैं कि यह बच्छा बहुत intelligent था इसके पास उसको सब कुछा आता था लेकिन उसको देना है जितना last का मतलब उसको आपके दिमाग के अंदर उसको वापस निकालना है तो उसके लिए test series लिखेंगे तो में पता चलेगा हमारे दिमाग के अंदर कितना है हम कोपी के अंदर लिख कितना पा रहे है जैसे कि एक paper है मैं लिख याया मुझे उसकी 5 बाते याद है लेकि मैं paper में तीन बाते ही लिख पाया तो मुझे पता चलेगा कि मेरे मतलब दो point में भूल कैसे गया अब मुझे अगली बार आके उसके work करना है कि वो दो point कैसे बूला था और अब उस student को return करने में दिख पता आई है कि ना वो पढ़के तो सारा है लेकिन paper के अंदर जा कि किस तरीके से मदलब ये study होती है इसा ना समझे आप जैसे coaching का notes आप उठाओ उसके बाद उसमें से useful data निकालो उसको अपने दिमाग के इसाब से उसको वापस बनाओ इसा नहीं कि दो coaching ने notes दे दिये उसी को पढ़ रहे हो अपने दिमाग के thinking process सब की अलग होती है तो आप किसी चीज के साथ associate करके याद कर सकते हो या लोगों के साथ या फिर अपने किसी friends को आप पढ़ा सकते हो या मतलब कहीं भी यूटूब के उपर देख रहे हो यादि किसी लेक्टर को देख रहे हो जैसे कि नेनो टेकनोलोजी का लेक्टर है तो आप पहले से प्रेडिक्ट करो कि यह टीचर बोलने वाला क्या है कि जैसे टीचर बोल क्यों बोला तो उससे आपकी thinking process जो दिमाग की है तो वो अत्थी चलेगी तो मैं चाता हूं कि इन चारो step पे पूरा focus किया जाएगा तो मलब असानी से हो जाएगा जो आरे सो या कोई भी exam हो